पांच रज्जों में उल्ची आफ़ताप की हेट स्टोरी श्रद्धाव से हैवानियत पर सबसे बड़ा खुलासा दरिंदगी के सबूत फिर भी अन्सुलजे सवार श्रद्धा के कातिल आफ़ताप का अब होगा सच से सामना क्योंकि पूरी होने बाली है तलाश नमस्कार स्वागत है आपका न्यूज स्पेशल में आपके साथ मैं हूँ अभी शेक कातियान दिल्ली के श्रद्धा मर्डर केस में रोज नए खुलासे हो रहे हैं पुलिस की जाच दिल्ली समेत अब पांच राज्यों में पहुँच गई है पांच राज्यों में चल रही है और इस बीच पुलिस को एक सीसी टीवी फुटेज मिला है इसमें आफ़ताप एक बैग लटकाए दिख रहा है वहीं पुलिस को आफ़ताप के घर से एक नुकीला हतियार भी मिला है लेकिन सवाल ये कि क्या ये सबूत आफ़ताप को सजा दिलाने के लिए काफी है या श्रद्धा मर्डर केस की गुथी अभी सुलजना और बाकी है श्रद्धा बालकर केस में जैसे जैसे जाच आगे बढ़ रही है वैसे वैसे कई खुलासे गो रहे है दिली पुलिस की जाच कई राज्यों में फैल गई है दिल्ली के अलावा महराश उत्राखंड हिमाचल हर्याणा में पुलिस श्रधा के मौत से जुड़े एक-एक सबूत एकठा कर रही है जाच के दौरान पुलिस उन मौडर केस से जुड़े अनसुलजे सबालों को भी सुलजाने की कोशिश कर रही है जो अब तक रहस्य बने हुए है इस बीच श्रधा के हत्या के आरोपी आफ़ताब का नया CCTV फुटेज पुलिस के हाथ लगा है ये फुटेज 18 ओक्टूबर के सुबा चार बजे का है जिसमें आफ़ताब एक बैग ले जाते हुए दिख रहा है पुलिस को शक है कि इस बैग में आफ़ताब श्रधा के बौडी के टुकडो को फेकने गया था क्योंकि ये CCTV फुटेज महरोली जंगल की और जाने वाले रास्ते का है फुटेज में है कि आफ़ताब ने उस रात तीन चक्कर लगाए थे दिली पुलिस श्रधा मर्डर केस से जुड़े हर सबूत को एकठा कर रही है इस सिल्सिले में पुलिस को आफ़ताब के घर से एक हतियार नुबा चीज मिली है पुलिस इसे बड़ी सफलता मान रही है अब इस हतियार नुबा चीज की जाच से मर्डर की सारी गुथी सुलज सकती है शर्धा के मर्डर में किसी शार्प कटिंग वेपन्स का इस्तमाल किया गया था पुलिस सुत्रों के मताबिक आफ्ताप के घर से जो हत्यार नुमा चीज मिली है वो भी धारधार है पुलिस को शक है कि शधा के शवक के टुकड़े-टुकड़े करने में कहीं इसी हत्यार का इस्तिमाल तो नहीं किया गया पुलिस ने जो बरामदगी की है वो आफ़ताप की निशान देही पर किये गये हैं इसमें हतियार नुमा चीज के अलावा वो कपड़े भी हैं जो आफ़ताब के घर से जब्द किये गये हैं। पुलिस आज आफ़ताब के घर पहुची और वहां मौजूद तमाम कपड़ों को अपने कब्जे में ले लिया। इसमें ज्यादतर कपड़े आफ़ताब के हैं। इसके रावा पुलिस को आफ़ताब के घर से श्रद्धा के कपड़े भी मिले हैं। पुलिस ने आफ़ताब के घर से मिले कपड़ों को फॉरेंसिक जाच के लिए भेज रही है। हाला कि पुलिस की माने तो वो अब तक उन कपड़ों को बरामत नहीं कर पाई है जो हत्या वाले दिन आफ्ताब में पहने हुए थे पुलिस का मानना है कि हत्या वाले दिन आफ्ताब में जो कपड़े पहने होंगे उस पर खून के धब्बे जरूर लगे होंगे पुलिस अब तक उन कप्रों को भी बरामत नहीं कर पाई है जो मौत के वक्त शर्दा ने पहने हुए थे हाला कि पुलिस को भरोसा है कि आफ़ताब की घर से बरामत कियेगे कप्रों से कुछ हम सुराग जरूर मिल सकते हैं सबूतों की तलाश के लिए दिल्ली पुलिस की टीम आज फिर गुरूग्राम में उस जगा पहुची जहां कल सर्च ओप्रेशन चलाया गया था पुलिस को शक है कि आफ़ताब ने जिस साथियार से शरधा के शरधा के शरधा के टुकड़े किये थे उसने उसी गुरूग्राम में चुपाया था इसलिए आज पुलिस की टीम मौके पर मिटल डिटेक्टर के साथ पहुची शुक्रवार को भी दिली पुलिस की टीम यहां पहुची थी और करिब एक घंटे तक टीम यहीं रही थी और फिर एक काले रंग की पॉलिथीम में कुछ डाल कर ले गई थी आरोपी आफ्ताब ने श्रधा के श्रव के सभी हिस्से जंगल में फेकने की बात अबूल कर ली है और पुलिस को दिली के छतरपूर और महरोली के जंगलों से कुछ हटियां मिली भी हैं दिली पुलिस की टीम 16 नवेंबर को 3 बार उस जगह पर पहुँची थी जहां आरोपी आफ्ताब ने श्रधा के लाश के टुकडों को फेकने का दावा किया था पुलिस की टीम 16 नवेंबर की सुबा करीब 6 बजे छतरपूर के जंगल में पहुँची जहां पुलिस को सर्च के दोरान कुछ हटिया मिली वही दूसरी बार दिली पुलिस की टीम सुबा करीब 9 बजे महरौली के जंगल वाले इलाके में 100 पुटा रोड पर पहुँची जहां पुलिस को सर्च के दोरान एक बड़ी हड़ी मिली यह हड़ी देखने में शरीर की फिमर बोन लग रही थी यह वो हड़ी है जिसे थाई बोन कहा जाता है जबकि तीसरी बार दिली पुलिस की टीम छतरपूर एंकलेव के पास जंगल एरिया और मेट्रो पिलर के पास जंगल एरिया में पहुँची थी सबसे बड़ी बात ये भी है कि इन हड़ीों पर किसी बड़े तेज धारदार हथियार के कट के निशान मिले हैं शुरुआती जाँच में ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने इन हड़ीों को काटने और तोडने की कोशिश की हो लेकिन सबाल ये है कि ये हड़ी क्या किसे इनसान की है या फिर जानवर की पुलिस सूतरों से मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को सर्च के दोरान व्रेडिया सुलना पैटला और फेमर हड़ीया मिली हैं व्रेडिय सुलना उसे कहते हैं जो हाथ की कलाई और कोनी के बीच की हड़ी होती है पटेला यानि वो हड़ी है जिसे नी कैब भी कहते है हालकि पुलिस ने ये साफ नहीं किया है कि जो हड़ीयां मिली है वो किसकी है क्या ये हड़ियां श्रधा की हैं या फिर किसी और की दिली के साथ साथ श्रधा मुर्डर केस का उत्राखन और हिमाचल कनेक्शन भी सामने आया आफ्ताब और श्रधा रिशिकेश के शिवपूरी में वशिष्ट गुफा नाम की जगा पर घूमने गए थे जहां गंगा नदी के किनारे से सोशल मीडिया पर एक वीडियो रील पोस्ट की थी ये वीडियो चार मई का बताया जा रहा है जिस पर लिखा था कि मैं 1500 किलोमेटर दूर चल करके यहां पर आई हूँ अब दिल्ली पुलिस की जाच में क्या निकल करके आता है और कब यहां पहुंसती है वो क्या साक्षी जुटाती है ये आने वाले समय में पता चल पाएगा सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पुलिस को शक है कि आफताब ने श्रधा के श्रब के कुछ टुकडों को उद्राखंड की पहाडियों में फेग दिया था यही वज़ा है कि श्रधा के मुर्डर करने से लेकर उसके श्रब के 35 टुकड़े करने तक पुलिस एक-एक अंसुल जी कुथी का जवाब तलाशने में जी जान से जुटी है हलाकि मुसीवत यह है कि पुलिस के सारे सवालों का आफ़ताब चालाकी से जवाब दे रहा है और जाज टीम को गुमरा कर बचने की कोशिश कर रहा है लेकिन दिल्ली पुलिस का दावा है कि जल्धी आफ़ताब का सच सामने होगा नीरजगोर रजनीश शर्मा के साथ बिरो रिपोर्ट जी मीडिया शरद्धा ने आफ़ताब के बारे में अपने कई दोस्तों को बताया था आफ़ताब हमेशा शरद्धा को मारता पीटता था पुलिस शरद्धा के दोस्तों से पूछताच कर रही है और आफ़ताब के बारे में एहम सबूत जुटा रही है पुलिस शरद्धा के दोस्तों के बयान और वाटस अप चैट को आफ़ताब के खिलाफ सबूत के तौर पर पेश करेगी इसके बाद आफ़ताब पर शिकन जाक कस सकता है शरद्धा के साथ आफ़ताब कितनी दरिंदगी करता था ये जानकर आपकी रूह काप जाएगी जैसे जैसे शरद्धा के दोस्तों के साथ चैट सामने आ रही है वैसे वैसे आफ़ताब की जलाद वाली हरकतों का दुनिया के सामने खुलासा हो रहा है आफताब ना सिर्फ श्रद्धा से मारपीट करता था बलकि उसका मांसिक शोशन तक करता था श्रद्धा के साथ उसकी हैवानियत वाली कई तस्वीरे वाइरल हो रही है इस तस्वीर में श्रद्धा की दाहिनी आँख फूली हुई है और उस पर काला निशान पड़ा हुआ है नाक पर भी चोट के निशान है दाहिने गाल पर भी चोट के निशान है इस तस्वीर को श्रद्धा ने अपने एक दोस्त के साथ वाटस अप पर शेयर किया था इस तस्वीर के साथ श्रध्धा और उसके दोस्त का चैट भी जीनी उसके पास है जिसमें श्रध्धा की इस तस्वीर को देखकर उसका दोस्त उससे चोट के बारे में सवाल करता है जीसस, तुम्हारी नाक को क्या हुआ? गिर गई या कुछ और? फ्रेक्चर हो गया अपने साथ हो रही दरिंदगी का जिक्र किया था इससे पहले श्रध्धा के पूर्व टीम लीडर करण के साथ साल 2020 में की गई चैट में श्रध्धा ने उसके साथ हुई मारपीट का जिक्र किया था जैट में श्रध्धा केह रही थी कितनी चोट लगी है कि बिस्तर से उठने की ताकत नहीं है ये तो सिफ सर नवेंबर 2020 में जब ये बहुत जादा हो गया था और बहुत बुरी तरह जब इसको मार पड़ी थी आफ्ताप से उस दिन ये घर अपना लॉफ करके ये बाहर भागी थी सर उसकी राइट आईज की नहींचे एक पूरा ब्लैक मार्क हो गया था जैसे बहुत बुरी तरह जैसे किसी ने पंच मार रहा होगा उसको श्रद्धा के पुराने बॉस ने ये भी खुलासा किया कि श्रद्धा मार पीट की घटना की शिकायत पुलिस में करना चाहती थी लेकिन आफ्ताप ने ये भरुसा दिलाया कि दोबारा ऐसी घटना नहीं होगी और श्रद्धा आफ्ताप की बातों में आ गई यही नहीं श्रद्धा ने ओफिस के लोगों को बताया हुआ था कि आफ़ताब उसका पती है इसको एक लड़के को एक दूसरा चांस देना चीए सेकेंड चांस देना चीए इस वज़े से उसने एफ़ायर फाइल नहीं थी इस बीच पुलिस ने श्रद्धा के दोस्तों से पूछताज की है जाच के लिए मुंबई पहुची दिल्ली पुलिस की टीम ने श्रद्धा के दो दोस्तों को बयान दर्ज करने के लिए बुलाया इन दोनों दोस्तों के नाम राहुल राय और गॉडविन है वहीं गॉडविन वो शक्से जिसने श्रद्धा की मेडिकल रिपोर्ट और चोड के निशान वाले फोटो मीडिया को प्लब्ध कराये थे यानि गॉडविन श्रद्धा और आफ़ताब के रिलेशन के बारे में बहुत कुछ जानता है आज गॉडविन ने पुलिस के सामने आफ़ताब की हैवानियत का कच्चा चिठा खोल कर रख दिया गर से बचा के भाग किया थी तो उनको इमीजेट हेल्प चाहिए था जिसके वज़े से मैं उनको पुलिस टेशन लेके गया था इससे पहले कल केस में सबसे एहम सबूत श्रद्धा के दोस्त लक्षमन नाडर का बयान दर्ज किया गया था लक्षमन ही वो व्यक्ती है जो श्रद्धा और उसके परिवार के बीच की कड़ी था इसने ही सबसे पहले श्रद्धा के भाई को जानकारी दी थी कि उसका फोन कई महीनों से बंद है जिसके बाद श्रद्धा के पिता ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी लक्षमन से पुलिस ने कई सवाल पूछे पुलिस ने पूछा कि आफ्ताब से आखरी बार कब बात हुई लक्षमन ने कहा कि श्रद्धा की मौत के कुछ समय बाद मैंने आफ्ताब को फोन किया था ये पूछने के लिए कि शुरद्धा कहा है और उसका फोन क्यों नहीं लग रहा लक्षमन ने पुलिस से कहा कि आफ़ताब ने मुझे कहा कि उसका शुरद्धा से ब्रेक अप हो गया और वो मुझे छोड़कर चली गई है लक्षमन ने पुलिस को बताया कि उसकी आफ़ताब से 22 मई के बाद बात नहीं हुई लक्षमन के बयान से साफ है कि शुरद्धा के बारे में आफ़ताब जूट बोल रहा था पुलिस लक्षमन के इस बयान को चारशीट में इस्तमाल करेगी श्रद्धा के सामने आ रहे है वाटसप चैट को भी पुलिस आफ़ताप के खिलाफ सबूत के तौर पर इस्तमाल कर सकती है जैसे जैसे श्रद्धा के दोस्तों के साथ चैट सामने आ रहे है वैसे वैसे पता चल रहा है कि आफ़ताप कितना हैवान था हर चात में श्रद्दा ने अपने दोस्तों के साथ आफ्ताप की दरिंदगी का जिकर किया है श्रद्दा को ये भरोसा था कि एक दिन आफ्ताप उसके घर से चला जाएगा और सब ठीक हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ या रुकेंगे एक छोड़े सब्रेक के लिए फॉरम लोटते हैं